नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे himachal pradesh के अंदर फ्रीक्वेंटली forest fire लगने की खबर आई थी। यहां पर आप देख सकते हो कई सारे न्यूज आपको मिलेंगे। Locals on war footing to douse fire at Bijli Mahadev forest in Himachal Pradesh Kullu. क्योंकि अगर आप यूजुअली देखोगे तो ज्यादातर फायर या तो ड्राई सीजन में होता है, जब, अ, गर्मी का सीजन होता है तभी आपको देखने को मिलता है। विंटर के समय, मानसून के समय यहाँ पर कम आग लगती है। तो यहाँ पर ऐसा क्या हुआ है अनयूजुअल कि विंटर के समय भी हमें यहाँ पर आग देखने को मिल रहा है, इसके बारे में और किस तरह से आग लगता है, क्या कारण है, इसको भी जानने की, समझने की कोशिश करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं by searching Ankit Agarwal official. और अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है study iq आपके लिए स्मार्ट कोर्सेज, जिसके थ्रू आप अपनी प्रिपरेशन और भी ज़्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो सबसे पहले समझते हैं दोस्तों यहाँ पर हुआ क्या है रिसेंटली। सो himachal pradesh में फ्रीक्वेंटली अगर आप देखोगे तो काफ़ी सारा forest fire लगता रहता है। काफ़ी बड़ा एरिया है जो कि forest से ढका हुआ है, तो ड्राई वेदर कंडीशंस में यहाँ पर अक्सर फायर देखने को मिलता है। लेकिन इस महीने यहाँ पर बताया जा रहा है कि कुल्लू का जो रीजन है वहां पर forest fire देखने को मिला है। कई दिनों तक यहाँ पर कोशिश की गई पूरे आग को बुझाने के लिए। इसके अलावा शिमला का कुछ रीजन हो गया और बाकी भी कई सारे रीजन्स में himachal pradesh के अंदर आपको आग देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर forest कवर है कितना एग्जैक्टली himachal pradesh की जब हम बात करते हैं तो कितना बड़ा एरिया है जो कि forest कवर से ढका हुआ है। ऑल्दो अगर आप देखोगे तो यहां पर बताया जाता है कि टू थर्ड जो टोटल ज्योग्राफिकल एरिया himachal pradesh का वो लीगली एज अ क्लासिफाई किया जाता है forest एरिया में। लेकिन रियलिटी में अगर आप देखोगे दोस्तों तो काफी बड़ा हिस्सा हमेशा स्नो और ग्लेशियर से ढका हुआ रहता है परमानेंटली। तो हम कह नहीं सकते हैं कि एग्जैक्टली वो टू थर्ड ही यहां पर होगा। यहां पर अगर आप एग्जैक्टली देखोगे इफेक्टिव forest कवर अगर आप देखिए तो 28% एरिया हम कह सकते हैं कि एक्चुअल में forest कवर से ढका हुआ होता है as per forest survey of India. तो इसका अगर हम एरिया कैलकुलेट करें तो यह आता है करीब 15,434 स्क्वायर किलोमीटर। तो 28% के एरिया आसपास आप कह सकते हैं कि forest कवर है himachal pradesh के अंदर। यहां पर अगर हम कुछ कॉमन ट्रीज की बात करें तो जैसे कि आप यहां पर नाम देख सकते हो, चेर पाइन हो गया, देवदर हो गया। देवदर इनफैक्ट यहां पर रिसेंटली केबीसी में भी पूछा गया था कि, अ, कौन सा पेड़ है जो कि, अ, स्टेट, अ, अ, जो इस, राज्य का वृक्ष है जिसको कहते हैं, तो देवदर इसका राइट आंसर था। इसके अलावा ओक हो गया, कैल हो गया, फिर हो गया, स्प्रूस हो गया, इस तरह के आपको कॉमन पेड़ वहां पर दिखाई मिलेंगे। लेकिन यहां पर क्वेश्चन आता है कि ये जितने भी पेड़ की हम बात करते हैं वो कितना ज्यादा घातक है फायर से, मतलब कि कितने पेड़ों में यहां पर आग लग सकती है, कितना फ्रीक्वेंटली आग लग सकती है। तो सबसे पहले आप देखिए यूजुअली मानसून के सीजन में अगर हम देखेंगे जब बारिश होती है या फिर विंटर सीजन जो अभी चल रहा है, ज्यादातर यहां पर आपको आग देखने को नहीं मिलेगी। इन दोनों सीजन के अलावा जब भी ड्राई सीजन होता है तो वहां पर यूजुअली आग लग जाती है वहां की जंगलों में। तो ये एनुअल फिनोमिना है, हर साल इस तरह के कॉमन आग आपको देखने को मिलेगा। और ज्यादातर क्या होता है, जो चिर पाइन forest हैं, जब मैं चिर पाइन कहता हूं तो इस तरह के आप देख सकते हो ये जो लीव्स हैं वो थोड़ा नीडल टाइप के आपको देखने को मिलेंगे, जो हायर एल्टीट्यूड पे आपको जो पेड़ देखने को मिलते हैं वो चिर पाइन इस तरह के forest होते हैं। तो यहाँ पर यूजुअली क्या होता है कि पूरे अगर आप himachal pradesh में देखिए तो जो लो हिल्स वाले एरियाज हो गए, मिडिल हिल वाले एरियाज हो गए, वहां पर यूजुअली समर के समय इस तरह के फायर आपको इस forest में देखने को मिलता है। तो चिर पाइन जो forest है वो सबसे ज्यादा प्रोन है फायर की वजह से। दूसरा यहां पर आप देख सकते हो मार्च से लेकर जून के बीच में जो पूरा समर का सीजन चलता है वहां पर क्या होता है कि जो नीडल वाले आपके लीव्स हैं वो झड़ जाते हैं पेड़ से, और वहां पर थोड़ा सा भी अगर गर्मी होता है तो फायर पकड़ लेता है, या फिर कई और कारण हो सकते हैं, नेचुरल कॉजेज हो सकते हैं, मैन मेड कॉजेज हो सकते हैं। तो जैसे ही यहां पर इसमें आग लगती है इसके नीडल वाले जो आपके लीव्स हैं उसकी वजह से तुरंत ये फैल जाता है, इस मतलब बहुत जल्दी ये स्प्रेड होता है और पूरे जंगलों में यहां पर आग लग जाती है। इसके अलावा इसके जो पेड़ होते हैं, इसके जो बार्क है, ये जो आपका बार्क होता है ये ये थिक होता है, तो इसको तो कोई बहुत ज्यादा नुकसान नहीं होता। और इसकी वजह से क्या होता है, अगले मानसून जैसे ही मानसून सीजन आता है उसके बाद से ये फिर घने हो जाते हैं। तो एक बार आग लगती है तो फिर वापस से ये रीजनरेट हो जाते हैं, आप कह सकते हो। पोस्ट मानसून सीजन आप देख सकते हो, मानसून के बाद और जो विंटर का सीजन है उस समय अगर आग लगती भी है तो हायर एरियाज में लगती है, जो ऊपर के एरियाज होते हैं including parts of Shimla, Kullu, Chamba, Kangra, वहां पर आपको यूजुअली आग देखने को मिलेगी जो विंटर सीजन में अगर आग लगती भी है तो। और इसीलिए इस बार आपको जो आग है वो ज्यादातर कुल्लू वाला रीजन हो गया, शिमला वाला रीजन हो गया, वो आपको इस समय विंटर सीजन में देखने को मिलेगा। नेक्स्ट यहां पर क्वेश्चन आता है कि ये आग लगती कैसे है, व्हाट कॉजेज दी फायर। तो यहां पर सबसे पहला कॉज बताया जाता है दैट इज नेचुरल कॉजेज। जब भी कोई लाइटनिंग होगा या फिर जो सूखे बैम्बू के ट्री होते हैं, जो बड़े-बड़े बांस के आपके पेड़ होते हैं, ग्रास होता है, वैसे तो बैम्बू आपको पता ही होगा ये ग्रास का प्रकार है, तो जब आपस में वो टकराते हैं तो रबिंग की वजह से भी उसमें आग लग जाती है। तो लाइटनिंग हो गया, रबिंग की वजह से, ये कुछ नेचुरल कॉज हैं जिसकी वजह से आग यूजुअली लगती है। लेकिन जो forest ऑफिशियल्स हैं उनका ज्यादातर कहना है कि ह्यूमन फैक्टर, जो मैन मेड फैक्टर है, वो सबसे बड़ा कारण है forest fire लगने से। क्योंकि यहां पर जब भी ग्रास ड्राई होगा, ठीक है, ड्राई सीजन में, और थोड़ा सा भी अगर स्पार्क होता है, चाहे मैच स्टिक की वजह से हो या फिर बीड़ी सिगरेट हो गया, टॉर्च वुड हो गया, किसी भी प्रकार का अगर मैन मेड की वजह से हल्की सी भी चिंगारी मिलती है तो वहां पर forest में आग लग जाती है। और यहां पर आप देख सकते हो कि कई बार क्या होता है, जो नीडल वाले आपके पत्ते होते हैं वो अगर इलेक्ट्रिक पोल पर भी आ जाते हैं तो उसकी वजह से भी स्पार्क होता है, तो वहां पर उसकी वजह से भी अक्सर आग लग जाती है। इसके अलावा यहां पर अक्सर क्या होता है कि ग्रेजिंग के लिए लोग आते हैं, वहां पर टेम्पररी यहां पर कैंप वगैरह भी लगाते हैं, खाना वगैरह पकाते हैं, तो जब वो वापस जा रहे होते हैं तो पूरी तरह से कई बार आग को बुझाते नहीं है, तो हल्की सी भी चिंगारी वगैरह अगर वहां पर रहती है, अगर उन्होंने बुझाया नहीं है तो उसकी वजह से भी कई बार काफी बड़ा जंगलों में आग लग जाता है। इसके अलावा एक और चीज बताया जाता है कि खेत वगैरह में यहाँ पर आपने देखा होगा पराली वगैरह का जो प्रॉब्लम होता है तो वहाँ पर लोग जला देते हैं अपना जो स्टबल होता है। तो स्टबल बर्निंग की वजह से क्या होता है कि अगर आसपास कोई जंगल है तो स्टबल बर्निंग की वजह से अगर उसकी थोड़ी सी भी चिंगारी आसपास के जंगल तक पहुंच गई तो उसकी वजह से भी पूरे जंगल को आग पकड़ लेता है। तो I hope कि अब तक आपको समझ में आ गया होगा कि क्या क्या मेन कारण होते हैं यहाँ पर जंगलों में आग लगने के himachal pradesh के अंदर। इसके अलावा यहाँ पर अब क्वेश्चन आता है कि ये जो रिसेंट फायर, forest fire हुआ है क्या ये अनयूजुअल है? बिल्कुल, यूजुअली मैंने आपको बताया कि विंटर सीजन में नहीं होता है, यूजुअली जो ड्राई स्पेल होता है उस समय आपको देखने को मिलेगा। और पिछला साल अगर आप देखोगे तो अगस्त से नवंबर के बीच में काफी बड़ा, काफी ज्यादा ड्राई वेदर था और उस समय बहुत सारे आग लगे थे। करीब बताया जाता है कि एटलीस्ट 500 फायर्स लगे थे himachal pradesh के जंगलों में from August till early November तक। और करेंटली यहां पर बताया जा रहा है कि जो विंटर का सीजन चल रहा है इस समय भी बहुत ज्यादा ड्राई है, जिसकी वजह से अगेन यहां पर हमें अनयूजुअल forest fire देखने को मिल रहा है, क्योंकि अभी भी आ, काफी ज्यादा ड्राई हो गया है, जिसकी वजह से यहां पर कुछ ह्यूमन मैन मेड कारण हो गए जिसकी वजह से ये आग लग रही है। इसके अलावा यहां पर क्वेश्चन आता है नेक्स्ट कि what is done to prevent. अगर सपोज आग लग भी जाती है तो यहां पर क्या किया जाता है उसको बुझाने के लिए। तो सबसे पहला चीज है दोस्तों यहां पर मेट्रोलॉजिकल डेटा का यूज किया जाता है, जो वेदर के डेटाज हैं उसको देखा जाता है कि क्या आग लग सकती है। इसके अलावा यहां पर जो कैंपिंग के साइट्स हैं उसको क्लियर करना, यहां पर जो बर्निंग ऑफ ड्राई लिटर है forest फ्लोर पर उसको हटाना, इसके अलावा यहां पर फायर लाइन को क्रिएट करना। देखिए फायर लाइन क्या होता है कि कहीं सपोज आग लग जाती है, ठीक है, एक काफी बड़ा जंगल है वहां पर आग लग गई है, तो आग लगती कैसे है, पास ऑन कैसे होता है कि अगर उससे उसके पास कोई सटा हुआ पेड़ है तो वहां पर आग लग जाती है। तो अगर सपोज हम बीच में से, अगर ये सपोज इस पूरे पार्ट में आग लगी हुई है, अब बीच में से हम चीजों को क्लियर कर देंगे तो ऑटोमेटिकली क्या होगा कि यहाँ पर फायर लाइन बन जाएगा, तो वो पास ऑन नहीं होगा। तो इस तरह की कई बार चीजें की जाती हैं ताकि इसको कंट्रोल किया जा सके। लेकिन यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट है कि जहां पर भी आग लगा है छोटा मोटा, वहां पर उसको जल्दी से डिटेक्ट किया जाए और वहां पर एक्शन लिया जाए। फाइटिंग स्क्वाड्स के, फायर फाइटिंग जो स्क्वाड्स हैं उनको भेजा जाता है ताकि इसको बुझाया जा सके। अब इसके लिए यहाँ पर अलग अलग जो टेक्नोलॉजीज हैं, सैटेलाइट हैं, उनकी मदद ली जाती है कि कहीं पर भी छोटा सा आग लगा है तो वहां पर जल्दी से मिल सके। तो I hope कि ये सारी चीजें आपको समझ में आ गई होंगी। नेक्स्ट यहां पर क्वेश्चन है कि इसकी वजह से डैमेज कितना होता है, डैमेजेस क्या होते हैं forest fire की वजह से। ऑब्वियस सी बात है यहाँ पर अगर हम नेचुरल वेजिटेशन को डिस्ट्रॉय करेंगे चाहे जिस भी कारण से रहा हो, इसकी वजह से जो आपका डैमेजेस है वो तो होगा ही। तो नेक्स्ट यहाँ पर सबसे बड़ा डैमेज होता है that is regeneration in forest and their productivity. मतलब कि forest में अपने आप में ही उसकी शक्ति होती है कि वो प्रोडक्टिविटी को बढ़ा सके, रीजनरेट हो सके, लेकिन इस तरह से अगर वो डिस्ट्रॉय हो जाएगा तो जो उसकी कैपेसिटी है वो यहाँ पर रिड्यूस हो जाती है। इसके अलावा यहाँ पर कुछ मॉइस्चर लविंग ट्रीज होते हैं, जैसे कि ओक हो गया, देवदार हो गया, इन सबको अगर नुकसान पहुंचता है तो इसकी वजह से क्या होगा कि जो दूसरे एग्जॉटिक वीड्स होते हैं, अदर स्पीसीज होते हैं, वो उनकी जगह लेने लगते हैं। और आपको पता ही है कि अगर बाहर से कोई दूसरा स्पीसीज आएगा तो वहां के आसपास की जो इकोसिस्टम है उसको डिस्ट्रॉय कर सकता है। इसके अलावा आपको पता ही है नॉर्मली जो forest हैं वो एक्वीफायर्स को मेंटेन करते हैं, जो पानी का फ्लो होता है, रिवर्स हो गए, स्ट्रीम्स हो गए। इसके अलावा firewood, fodder, non timber produce जो है वो लोकल कम्युनिटीज के काम आता है। तो अगर forest नहीं रहेगा तो ये सारी चीजें क्या हैं, रुक जाएंगी, तो ये एक मेन प्रॉब्लम होगा। इसके अलावा यहाँ पर जो ऑर्गेनिक मैटर है, जब भी forest fire होगा तो जो मैटर होता है, सॉइल क्या होता है बेसिकली, जो टॉप मोस्ट चीजें होती हैं वही आपका मेन फर्टाइल सॉइल है। तो आग जलने की वजह से अगर वही जल जाएगा तो यहां पर पूरा जो प्रॉब्लम है वो क्रिएट हो सकता है। इसके अलावा जो वाइल्ड लाइफ है वो बहुत ज़्यादा नुकसान होता है, क्योंकि जो एग्स होते हैं एनिमल्स के, यंग एनिमल्स हो जाते हैं वो जल जाते हैं इसके अंदर, अडल्ट एनिमल्स यहाँ पर उनको दूर जाना पड़ता है कहीं, तो पूरा ओवरऑल जो वाइल्ड लाइफ सिस्टम है वो एक तरह से नुकसान पहुँचता है। इसके अलावा यहाँ पर ह्यूमन सेटलमेंट को भी नुकसान पहुँचता है, अगर ह्यूमन सेटलमेंट है उनको भी बाहर जाना होता है, तो ये सारी प्रॉब्लम है। अगर हम इकोनॉमी के टर्म्स में बात करें, जो ह्यूमन और, और जो नॉर्मली जो इंफ्रास्ट्रक्चर हो गया उसको जो नुकसान पहुंचता है, तो इसके आप आंकड़े देख सकते हो, बताया गया है 2016-17 से लेकर 2019-20 के बीच में करीब 1.7 करोड़ से 3.5 करोड़ की बात हो रही है। ध्यान रखिएगा यहां पर सिर्फ और सिर्फ जो ह्यूमन लॉस है, जो, जो इंफ्रास्ट्रक्चर और जो इस तरह के बनाई हुई चीज़ों का लॉस है, जो नेचुरल लॉस है उसका तो अनुमान लगाना ही काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है कि अगर कोई पेड़ डिस्ट्रॉय हो रहा है आप उसको कैसे अनुमान लगा पाओगे, वो बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। इसके अलावा इन तीन वर्षों में आप देख सकते हो 1200 से 2500 forest fire हर साल देखे गए थे। तो ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है दोस्तों। तो आई होप कि ये जो पूरा वीडियो था आपकी मेंस आंसर राइटिंग से कई चीज़ें आपको मटेरियल मिल गया होगा कि जो himachal pradesh में यूजुअली forest fire हो बहुत ज़्यादा कॉमन है, इसके कारण क्या है, प्रॉब्लम्स क्या हैं और यहाँ पर उसको सॉल्व करने के लिए ज़्यादातर क्या किया जाता है। जाने से पहले मैं आपके लिए क्वेश्चन लेकर आया हूँ, यहाँ पर आपको बताना है कि कौन-कौन से रीजन को आप क्लासीफाई कर सकते हो as a tropical forest and mangroves. ध्यान रखिएगा ट्रॉपिकल forest और मैनग्रोव्स दोनों होना चाहिए। कौन से रीजन्स को आप क्लासीफाई कर सकते हैं, इसका जो राइट आंसर है मैं अपने इंस्टाग्राम पर तो डालूंगा ही, अगर आप इंस्टा पे नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहाँ पर डालता रहता हूँ स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई भी कोर्स परचेज करना चाहते हैं, study iq ऐप पर जा सकते हैं। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूँ आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.